नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में जिसका नाम है सियासी ड्रामा और मैं हूं आपके साथ ज्योति। बंगाल में bjp ने अब बनाया रैलियों का पलाखन, शाह मोदी ढाएंगे mamata पर कहर। बंगाल में भले ही भाजपा के रथ यात्रा पर संकट के काले बादल मंडरा रहे हों, पर भाजपा बंगाल में हार मानने को तैयार नहीं है। इसीलिए रथ यात्रा को सुप्रीम कोर्ट से इजाजत नहीं मिलने के बाद प्रदेश bjp अब रथ यात्रा के बदले पदयात्रा, रैली और जनसभा करने जा रही है। bjp पश्चिम बंगाल में आगामी 20 जनवरी से रैलियों की तीन दिवसीय सीरीज की शुरुआत करेगी। इन रैलियों को पार्टी अध्यक्ष अमित शाह संबोधित करेंगे। नए प्लान के मुताबिक अमित शाह बंगाल में पांच जनसभाएं करेंगे और हल्ला बोलेंगे। bjp के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने कहा कि हम 20 जनवरी से सार्वजनिक रैलियां आयोजित करना शुरू करेंगे। अमित शाह 20 जनवरी को मालदा में पहली रैली को संबोधित करेंगे। उन्होंने बताया कि 21 जनवरी को शाह बीरभूम जिले की सूरी और झारग्राम में दो रैलियों को संबोधित करेंगे। वे 22 जनवरी को नदिया जिले के कृष्णनगर और दक्षिण 24 परगना जिले के जयनगर में रैलियों को संबोधित करेंगे। शाह ने राज्य की 42 लोकसभा सीटों में से 22 सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है। बता दें कि mamata banerjee 19 जनवरी को तमाम विपक्षी पार्टियों की कोलकाता में मेगा रैली करने जा रही हैं। घोष ने कहा कि कोर्ट ने हमारी यात्रा का विरोध किया है, इसलिए अब हम इस रैली को गणतंत्र बचाओ सभा कहा जाएगा। दिलीप घोष के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी कोलकाता में जनसभा करने का आग्रह किया गया है। bjp की राज्य इकाई ने पीएमओ से 8 फरवरी को कोलकाता में होने वाली मेगा रैली के लिए प्रधानमंत्री मोदी का वक्त दिलाने का अनुरोध किया था। bharatiya janata party की बंगाल में प्रस्तावित रथ यात्रा पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सशस्त्र प्रतिबंध लगाए जाने के बाद पार्टी के महासचिव ने कहा कि पार्टी mamata banerjee सरकार की चालों से डरी नहीं है और सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के दायरे में अपने राजनीतिक कार्यक्रम को जारी रखेगी। राज्य भाजपा ने दावा किया है कि अगर mamata को लगता है कि वह भाजपा की यात्रा का रोककर भाजपा को रोक लेंगी तो वो गलत है। भाजपा बंगाल की सड़कों पर जारी रहेगा और जो भी ये सारी चीज हैं वो रुकने वाली नहीं है। भाजपा बोली कि हमने राज्य में कई सारे राजनीतिक कार्यक्रमों की योजना बनाई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पार्टी अध्यक्ष अमित शाह यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह जल्द ही बंगाल आएंगे। आपको बता दें कि भाजपा ने राष्ट्रीय चुनावों में अपनी संभावनाओं को बढ़ाने के लिए रथ यात्रा की योजना बनाई थी, जो राज्य के सभी लोकसभा क्षेत्रों से होकर गुजरने वाली थी। हालांकि राज्य सरकार ने इसकी अनुमति नहीं दी है। तब से ये मामला कानूनी पचड़ों में फंसा हुआ है। रथ यात्रा की जगह शाह की रैली क्या रंग लाती है ये तो वक्त बताएगा, पर राज्य में रथ यात्रा रुकने पर भी भाजपा में जोश में कोई भी कमी नहीं दिख रही है। तो देखते हैं कि बंगाल में mamata की क्या स्थिति रहती है और मोदी शाह की क्या स्थिति रहती है, क्योंकि मोदी शाह ने ठान लिया है कि mamata का गढ़ उससे छीन कर ही रहना है, जिसकी वजह से वो सारी कोशिशें, सारी रणनीति बना रहे हैं। तो देखते हैं कि आखिरकार बंगाल जो इतना बड़ा गढ़ है वो किसके पक्ष में जाता है और जो कोशिशें हैं मोदी शाह की वो कामयाब होती हैं, सफल होती हैं या फिर नहीं। अगर आपको भी ये चीज़ें सही लगती हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने विचार लेकर हमें बता सकते हैं। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड हमारी जो Todez की ऐप है उसको भी आप ज़रूर डाउनलोड करें। Thank you.